कुछ दिनों पूर्व जानसठ क्षेत्र के गांव सलारपुर में एक युवती के साथ दूसरे समुदाय के कुछ युवकों द्वारा छेड़छाड़ करने का मामला प्रकाश में आया था। इस मामले में पीड़ित युवती के पिता द्वारा आरोपी युवकों के विरुद्ध जानसठ थाने में तहरीर देते हुए आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग पुलिस से की गई थी, परंतु काफी समय बीत जाने के बाद भी पुलिस ने केवल एक ही आरोपी युवक को गिरफ्तार किया था, जबकि अन्य आरोपी युवक गांव में खुलेआम घूम रहे थे। जिसके बाद पीड़ित युवती के पिता द्वारा पुलिस पर आरोपियों से साज खाने का आरोप लगाते हुए इस मामले में न्याय नहीं मिलने पर गांव के साथ साथ प्रदेश भी छोड़कर चले जाने की बात कही थी। जिसके बाद केंद्रीय मंत्री डॉक्टर संजीव बालियान ने गांव पहुंचकर पीड़ित परिवार से मुलाकात करने के साथ साथ इस मामले में पुलिस कर्मियों की जमकर क्लास ली थी तथा शीघ्र ही इस मामले के सभी आरोपियों की गिरफ्तारी का निर्देश पुलिस अधिकारियों को दिया था।
मैं इस तरीके से इतना पीड़ित हूँ जी कि मैं उन शब्दों को बयान भी नहीं कर सकता कि मेरी लड़की ने मुझे भी नहीं बताया शर्म के मारे कि कभी मेरे पापा मम्मी को कोई दिक्कत हो।
कहीं फोन गए।
जज साहब के सामने जिस टाइम उसने।
गुड़िया की उम्र कितनी है? तुम्हारी समझ में नहीं आती किस चीज में क्या एक्शन लेना या कैसी कार्रवाई होनी चाहिए। मैं किसी निर्दोष के लिए तुम्हें नहीं कह रहा, मैं उस दिन भी कहा था पहले दिन, लेकिन ऐसे केस में एकदम से कार्रवाई चाहिए जहाँ लड़कियों के खिलाफ कुछ गलत काम हो रहा हो।
सर डेली दबिश दे रहे हैं, नहीं मिल रहे हैं सर। वो बात
वो तेरी वेट करेगा घर पर बैठ कर, चाय बनवा के वेट करेगा तेरी। जब पुलिस को पकड़ना होता है, जो पुलिस को पकड़ना होता है तो मुझे नहीं पता तरीका,
सर जी रोज चाय पी रहे जा जाके सर जी उनके घर।
सुन ले भाई,
या तुम्हें नहीं पता तरीका। तुमने एक लड़के से पकड़ा, पूछताछ हुई तुम्हारी, कुछ इंटरोगेशन हुई, क्या करें?
नहीं मिल रहे हैं सर, तलाश कर रहे हैं, नहीं मिल रहे।
अब ये तो झूठ बोल रहे,
8:30 बजे तो सर हमारी गाड़ी आई है सर।
गांव वाली जाकर पकड़ के अगर धार बना नहीं
नहीं नहीं, गाँव वाले को हम पकड़ेंगे।
तेरे बस की नहीं मैं पकड़ दूं।
पकड़े जावे वो
नहीं नहीं, हम पकड़ लेंगे सर।
ये शर्म की बात,
शाम तक शाम तक होना चाहिए आज कुछ ना कुछ शाम तक, आज शाम तक होना चाहिए।
ये शर्म की बात है, ये लायक नहीं कि जो जायज कार्रवाई वो होगी। और तुझे कोई गांव में कह दे, प्रधान जी सुन मेरी बात सुन, ऐसा कुछ कह दिया गांव में तो झाड़ दूंगा उसे, समझा दिया सब कुछ आगे, तेरी जिम्मेदारी गांव का प्रधान है, इस परिवार को कोई कुछ कह
तो रोज 8, 8:30, 9 बजे सारे यहीं घूम बाजार यहीं घूम।
यो है। अगर यो दोबारा गांव में दिख गया वे मुझे फोन कर दिया, मेरा नंबर दे लिख कैसे यो नहीं आवेगा क्या, ये तो ऐसा घर भेज दूंगा, नौकरी नहीं करने दो, करी गांव में दिखाई देगा क्या।
लिख नंबर
सलारपुर गांव है जानसठ थाने में, यहाँ हूँ एक प्रजापति समाज की गरीब लड़की है, उसके साथ गलत हुआ है, तो 10-15 पहली बात है। आप कावड़ जी थे, मैं आपके SHO को लगातार संपर्क में रहा, क्योंकि इस परिवार के मेरे पास फोन जाते, गाँव में से आदमी चला गया तो पूरी सरकार की हमारी सारी बेइज्जती अगर गाँव से छोड़ के चला गया गरीब आदमी, इसके लिए गलत है। और इसमें जो आईओ था उसने इनसे फोन लिया और लड़की के फोन में जो रिकॉर्डिंग और चीजें थी वो भी डिलीट कर दी।
मामले में केंद्रीय मंत्री के हस्तक्षेप के बाद पुलिस आरोपियों को पकड़ने के लिए सक्रिय हुई थी तथा आरोपी युवकों को पकड़ने के लिए दबिशों का दौर जारी था। इसी मामले में रविवार को जानसठ थाना प्रभारी द्वारा बड़ी कार्यवाही करते हुए मामले के आरोपी दो युवकों अकरम व सोहेल को गिरफ्तार कर लिया गया है। पुलिस द्वारा गिरफ्तार दोनों युवकों के विरुद्ध सुसंगत धाराओं में अभियोग पंजीकृत करते हुए उन्हें जेल भेज दिया गया है।